दोस्तो आप सभी को टेक ज्यान 1M चैनल की तरफ से 9 अर्स की हार्दिक सुब कामना है दोस्तो एक जनवरी 5 जनवरी आ चुका है और लोगों के मन में सवाल रहता है कि कौन से कंपनी कौन सा आफर लाई है वह भी रिचार्ज प्लान में क्योंकि सभी के पास फोन होता है और उस फोन में सोचते है कि कौन सा आफर आया है तो पूरी जनकारी तीनों कंपनी के बारे में बताता हूं बोड़ा फोन आइडिया जियो और एयर टेल ध्यान से समझिएगा देखें रिचार्ज की बात करते हैं तो रिचार्ज में कुछ भी बदलाव नहीं आया है लेकिन ब जीबी डाटा भी मिल रहा है तो ध्यान से समझिएगा देखें पहला प्लान आता है जिसमें जीओ कंपनी क्या करती है आपको एक साल के लिए देती है टू पॉइंट फाइबी डाटा पर डे लेकिन इसमें बेनेफिट्स यह है कि आपको तेज दिन इक्ष्ट्रा देगा 265 के बाद भी 23 दिन इक्ष्ट्रा देगा और 75 जीबी डाटा भी आपको बिल्कुल फ्री में देगा एरहा जीओ कंपनी का दावा दूसरी प्लान जो मैंने अभी आपको बताया कि 203 रुपे का एक प्लान लांच हुआ है जिसमें आपको पूरे 252 दिन के लिए जिसमें आपको 252 दिन के लिए 2.5 जीबी डाटा डेली मिलेगा यदि आप 252 गुड़ते कल्कुलेट करते हैं आप 2023 रुपे के हिसाब से तो आपका 8 रुपे 5 पैसा ही गिरेगा डाय जीबी डाटा आपको डेली मिलेगा तो यह प्लान बहुत ही अच्छा है वन येर का न देखिएगा चैनल पर मिल जाएगा अब बात करते हैं अगला प्लान बोड़ा फोन आइडिया भी आई के लिए यदि भी आई सिम कार्ड है तो भी आई कौन सा आफर लाया है भी दिखे अपने अप्लिकेशन के अनुसार वह भी माई जीओ यानि जो आपका भी आई एप करता है उसके अनुसार वह दिखे अनुसार के अंडर का रिचार्ज करते हैं तो आपको दो जीओ डाटा फ्री में देगा और दो सो के निन्यान बेरुक्पे के ऊपर का रिचार्ज करते हैं तो आपको फाइव जीओ डाटा बिल्कुल फ्री में देगा किसी भी प्लान मिला नहीं कोई डाटा आफर फ्री में मिला तो अभी तक मुझे ऐटल की तरब से देखने को ऐसा आफर नहीं मिला है दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिये और इस चैनल को सपोर्ट करने के लिए थैंक्यू और मिलते हैं नेक्ष्ट वीडियो के साथ तब तक के बाई प्रेंट